हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि भारत छोड़ो और उसके परिणाम क्या रहे। जो भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट किया गया गांधी जी के द्वारा, उसके परिणाम किस प्रकार से निकलते हैं, क्या परिणाम रहते हैं, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, एक तरह का ये सिलेक्टिव स्टडी का वीडियो रहने वाला है, जिसमें हम कुछ चीज़ें ही पढ़ेंगे, ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे डिटेल में। शॉर्ट में हम डिस्कस करने वाले हैं कि एक पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, टॉपिक बन सकते हैं, और उनके क्वेश्चंस के पैटर्न क्या हो सकते हैं और उनके शॉर्ट में आंसर क्या है, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे बेनिफिट क्या होगा आपका कि आप इजीली अपना syllabus कवर कर सकते हो, syllabus कवर हो जाएगा, इजीली आप समझ सकते हो कि हाँ एक चैप्टर के अंदर में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी चीज़ें हैं, कौन सी चीज़ें हमें पढ़नी है, ये आपको समझ में आएगा और ईजिली उससे syllabus कवर हो जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं यूनिट फिफ्थ को। तो यूनिट फिफ्थ का जो हमारा सबसे पहला चैप्टर आता है, चैप्टर नंबर 20, जिसमें हम बात करते हैं भारत छोड़ो आंदोलन की पृष्ठभूमि क्या थी। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन की पृष्ठभूमि किस प्रकार से रही। तो इसके अंदर में एक क्वेश्चन बनकर ये आता है कि 1930 से उन्नीस सौ उनचालीस के दशक में जो पूरा टाइम पीरियड रहता है कि भारत की राजनीतिक परिस्थिति किस प्रकार से थी। ठीक है, 1930 से लेकर उन्नीस सौ उनचालीस की राजनीतिक परिस्थिति, भारत की राजनीतिक परिस्थिति किस प्रकार की थी, उसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है। तो यहाँ पे नॉर्मली आपको ये बताना होता है कि 1930 के अंदर में हमारे आंदोलन क्या-क्या हुए। ठीक है, तो 1930 के अंदर में देखोगे तो जो आपका दांडी मार्च था वो स्टार्ट हो चुका था। ठीक है, दांडी मार्च गांधी जी द्वारा स्टार्ट किया गया 1930 के अंदर में। ठीक है, और उसका परिवर्तन बहुत बड़ा रहता है कि मतलब अंग्रेजों को ये मैसेज देना कि हम आपके कानून को नहीं मानते। ठीक है, उसी के साथ साथ में 1930 के अंदर में जैसे ही ये स्टार्ट होता है तो वहाँ पे असहयोग आंदोलन, बाकी चीज़ों का भी इम्पैक्ट दिखता है लोगों के ऊपर में। ठीक है, सत्याग्रह जैसे जो आंदोलन चलाए जाते हैं अलग अलग जगहों पे, वो भी इम्पैक्ट दिखता है और लोग उस मास मूवमेंट से जुड़ना शुरू कर देते हैं। ठीक है, जो गांधी जी द्वारा स्टार्ट किया गया उससे जुड़ना शुरू कर देते हैं। अगर आप दांडी मार्च की बात करो तो टोटल 78 लोगों के द्वारा उसके अंदर में भाग लिया गया था। ठीक है, 224 मील चला गया था पैदल और 24 दिन का टोटल वो मार्च था। ठीक है, गुजरात के में डांडी में जाकर वहां पे वो खत्म होता है, नमक बनाकर उसको तोड़ा जाता है, नमक कानून को तोड़ा जाता है। ठीक है, और वहां पे दांडी मार्च समाप्त होता है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे पूरा जो किस तरह से राजनीतिक पृष्ठभूमि रही भारत की, वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। राजनीतिक परिस्थितियां किस प्रकार से रही भारत के अंदर में, उसको आप डिफाइन करोगे। अलग अलग तरह से किस तरह से वैचारिक मतभेद उत्पन्न हुआ, वो यहाँ पे आपको डिफाइन करना होगा इस चैप्टर के अंदर में। एक टॉपिक रहता है इंपॉर्टेंट, इसको आप पढ़िएगा। अगले टॉपिक की ओर बात, बात करते हैं, अगले चैप्टर की ओर। तो चैप्टर नंबर 21, जहां पे हम बात करते हैं भारत छोड़ो आंदोलन। अब देखो यहाँ पे पृष्ठभूमि तो बन गया कि भारत के अंदर में इस तरह से आंदोलन हो रहा है, गांधी जी को मास मूवमेंट सपोर्ट मिल रहा है, मास सपोर्ट मिल रहा है, लोग सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो वहां पे अब अगला स्टार्ट होता है, ये भारत छोड़ो आंदोलन का स्टार्ट किया गया। ठीक है, तो भारत छोड़ो आंदोलन का तत्कालीन कारण क्या था, किस रीजन से यहाँ पे स्टार्ट हुआ, एक क्वेश्चन बनकर यह आ जाता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के तत्कालीन कारण को समझाइए। तो तत्कालीन कारण कई सारे आते हैं, जिसमें सबसे बड़ा एक तत्कालीन कारण देखा जाता है गांधी जी का आह्वान। ठीक है, गांधी जी के द्वारा जो आह्वान किया गया ना, वो सबसे बड़ा तत्कालीन कारण के तौर पे देखा गया कि गांधी जी ने बोला है यार करना है, ये तो करना ही पड़ेगा, इस तरह से लोगों के मन में था। ठीक है, क्योंकि गांधी जी उस समय मास कनेक्ट में माहिर थे, ठीक है, लोगों उनसे, लोग उनसे जुड़ते थे, उनके नाम पर जुड़ते थे। ठीक है, दूसरा यहाँ पे देखा जाता है मुद्रास्फीति, जो महंगाई थी ना, इन्फ्लेशन थी, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। ठीक है, मुद्रास्फीति के कारण से भी लोग उससे आक्रोश थे अंग्रेजों से, और वहाँ पे वो सपोर्ट करना चाहते थे, इसलिए वो भारत छोड़ो आंदोलन में जुड़ रहे थे। युद्ध में आपूर्ति, जो अंग्रेज उस समय युद्ध लड़ रहे थे, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम पीरियड चल रहा था, स्टार्ट हो चुका था ऑलमोस्ट। ठीक है, तो वहाँ पे जो युद्ध में आपूर्ति कर रहे थे ना लोग, अंग्रेज यहाँ से रिसोर्सेज ले जा रहे थे, धन को ले जा रहे थे, बाकी चीज़ों को यहाँ से उठा के ले जा रहे थे, लोगों को ले जा रहे थे, सैनिकों को ले जा रहे थे, तो उससे लोगों के अंदर में आक्रोश था। ठीक है, उसके कारण से भी यहाँ पे लोग इसके अंदर में पार्टिसिपेट करते हैं और भारत छोड़ो आंदोलन का स्टार्ट हो जाता है यहाँ पे मूवमेंट। ये तत्कालीन कारण के तौर पे हम यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे एक और टॉपिक आता है इस चैप्टर के अंदर में कि भारत छोड़ो आंदोलन का उद्देश्य क्या था, क्या उद्देश्य रहा भारत छोड़ो आंदोलन का। तो सबसे पहला उद्देश्य तो आता है कि भैया अपना अधिकार चाहिए था, स्वराज का अधिकार की बात थी। ठीक है, हम अपने राज करें अपने देश के अंदर में, ये था। अंग्रेजों को हम बाहर निकालना चाहते थे, अंग्रेजों से अपनी सत्ता अपने हाथ में लेना चाहते थे। ठीक है, भारत की जो आर्थिक स्थिति थी उसको बैलेंस करना चाहते थे। कई सारे के रीजन थे। ठीक है, यहाँ पे अलग अलग वर्ग के द्वारा जो पार्टिसिपेट किया जाता था उनके अलग अलग रीजन भी देखने के लिए मिलते हैं, तो आप उसको यहाँ पे डिफाइन करोगे। तो इस चैप्टर के अंदर में दो टॉपिक रहते हैं, पहला ये कि भारत छोड़ो आंदोलन का तत्कालीन कारण क्या था, दूसरा ये कि भारत छोड़ो आंदोलन का उद्देश्य क्या रहा, ये यहाँ पे आपको डिफाइन करना रहेगा। ठीक है, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 22, जहां पे हम बात करते हैं युद्धोत्तर राष्ट्रीय आंदोलन। ठीक है, 1945 और 1947। ठीक है, अब किस तरह से 1945 और 1947 के अंदर में युद्धोत्तर जो राष्ट्रीय आंदोलन रहे उसके बारे में बात किया जाता है। तो यहाँ पे एक ही टॉपिक आता है कि 1945 के बाद में जन विरोध प्रदर्शन, 1945 के बाद में जन विरोध प्रदर्शन क्यों हुए, क्या रीजन रहा, उसको लेकर यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है। एक ये देखा जाता है कि आईएनए जो था उस समय सुभाष चंद्र बोस की जो आर्मी थी, ठीक है, उनके बंदियों को बनाया गया, ठीक है, उनको बंदी बनाया गया उसको आज़ाद करने के लिए, ठीक है, अलग अलग जगह पे उसका प्रदर्शन किया गया, लोग उसके सपोर्ट में उतरे। तो यहाँ पे उसको लेकर यहाँ पे आप एक क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो उसके बेसिस पे, ठीक है, कि 1945 के अंदर में जन विरोध क्यों हुआ। तो जो 1945 के दौर में आईएनए के जो बंदी थे उनको बना लिया गया था, सैनिकों को बंदी बना लिया गया था अंग्रेजों के द्वारा में, ठीक है, उनको मारा जा रहा था, तो उसको लेकर यहाँ पे लोग जन विरोध कर रहे थे, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस रियल सच, असल मायने में वो प्रधानमंत्री भारत के थे, पहले प्रधानमंत्री के तौर पे जाना गया, और रियल वो बॉस थे उस टाइम। उनकी अगर बायोग्राफी पढ़ोगे आप देखेंगे लगेगा आपको कि हाँ आप किसी की व्यक्ति की बायोग्राफी पढ़ रहे हो, जब मैन ऑफ वर्ड्स जो बोलते हैं ना, ठीक है, man of words, man of power, वो आपको वहाँ पे देखने के लिए मिलता है सुभाष चंद्र बोस के अंदर में। ठीक है, तो इसके बारे में यहाँ पे इसके यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है।
अगले चैप्टर की बात करते हैं, चैप्टर अगला आ जाता है स्वतंत्रता की ओर फर्स्ट, ठीक है, टू वर्ड्स ऑफ फ्रीडम। अब स्वतंत्रता की ओर बढ़ते चलो भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट हो गया, ठीक है, वहाँ पे जन विरोध शुरू हो गया लोगों के द्वारा। अब स्वतंत्रता की ओर बढ़े कैसे, तो यहाँ पे आ जाता है एक सबसे पहला टॉपिक आ जाता है यहाँ पे शिमला समझौता का। टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन रहता है कि शिमला समझौता क्या है। अब शिमला समझौता है क्या, तो वहाँ पे एक ही टेबल पे अंग्रेज भी बैठे हैं और इंडिया भी बैठा है, पाकिस्तान भी बैठा है। मतलब पाकिस्तान था नहीं उस समय पे, पर जो पाकिस्तान की मांग करने वाले लोग थे, मोहम्मद अली जिन्ना, वो भी बैठे हुए थे, कांग्रेस के जो उस समय अध्यक्ष थे वो भी बैठे हुए थे। तो उसको शिमला समझौता का नाम दिया गया क्योंकि शिमला में वो समझौता किया जा रहा था, ठीक है। उसका एक रीज़न ये रहता है, 1945 में समझौता रहता है। यहाँ पे ये समझाने की बात की जाती है कि भैया हमें चाहिए क्या, ठीक है। तो मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं कि भैया आप हमें तो पाकिस्तान चाहिए, जबकि गांधी जी उसे प्रधानमंत्री बनाने के लिए राजी थे कि भैया तू प्रधानमंत्री बन जा, ठीक है, और पूरा अखंड भारत रह ले, ठीक है, अलग अलग करने की क्या जरूरत है, टुकड़े टुकड़े करने की जरूरत क्या है, ठीक है, पूरा भारत का प्रधानमंत्री तू बन जा, ठीक है। पर ये था, वहाँ पे सुभाष चंद्र बोस थे, उस समय सुभाष चंद्र बोस थे नहीं वहाँ पे, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, इसके पक्ष में नहीं थे, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल जिन्ना के जो सक्सेस था उससे वो वाकिफ थे। वो कहते थे कि ये बंदा धोखेबाज है, ये धोखा दे देगा बाद में, ठीक है, तो इसको ऐसे प्रधानमंत्री बनाना ठीक नहीं रहेगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू नेहरू थे, वो संप्रदायवादी के थे कि भैया भारत के अंदर में धर्मनिरपेक्षता हो, संप्रदायवादी हो, ठीक है, इसके पक्ष में थे, वो किसी तरह से भेदभाव नहीं चाहते थे। तो अलग अलग जो लोग थे वहाँ पे, जो बैठे हुए लोग थे, उनके आइडियोलॉजीज को लेकर यहाँ पे ये डिस्कशन किया जा रहा था शिमला समझौता के अंदर में कि है क्या, हमें रिजल्ट क्या चाहिए, वो यहाँ पे बात की जा रही थी। अगला यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, स्वतंत्रता की ओर टू। अब देखो पहले वाले इसमें आ गया कि भैया शिमला समझौता हो गया, ठीक है। शिमला समझौता के बाद यहाँ पे क्या रिजल्ट क्या निकला, तो यहाँ पे कांग्रेस का विभाजन को स्वीकार कर लिया। कांग्रेस ने ये मान लिया कि भारत के टुकड़े होंगे, दो टुकड़े किए जाएंगे, ये कांग्रेस ने माना। तो यहाँ पे क्वेश्चन यही बनकर आता है कि कांग्रेस द्वारा विभाजन को स्वीकार करना, कांग्रेस ने विभाजन को स्वीकार क्यों किया। तो वहाँ पे अलग अलग जो कांग्रेस के अध्यक्ष थे, जो कांग्रेस के मेंबर थे, जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गए, गांधी जी हो गए, उनके विचारधाराओं को आप यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे कि उन्होंने क्या बोला, ठीक है, उनके रीजन क्या थे इस समझौते को मानने का, वो आप यहाँ पे बताओगे, विभाजन को क्यों माना वो बताओगे। और मुस्लिम लीग की क्या भूमिका रही है, दूसरा टॉपिक रहता है कि मुस्लिम लीग ने क्यों एक्सेप्ट किया, मुस्लिम लीग की क्या भूमिका रही विभाजन को लेकर, वो यहाँ पे आप बताओगे। टू नेशन थ्योरी को यहाँ पे पूरा समझाना पड़ेगा आपको, थोड़ा सा बताना पड़ेगा कि टू नेशन थ्योरी क्या थी, किस बेसिस पे यहाँ पे आ, पाकिस्तान की मांग की गई, ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना क्या चाहते थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या बोला, गांधी जी ने क्या मांग रखी, गांधी जी क्या चाहते थे, वहाँ पे पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा मुस्लिम लीग की भूमिका के अंदर में भी और कांग्रेस के विभाजन के स्वीकारने को भी, कांग्रेस ने क्यों विभाजन को स्वीकारा उसके अंदर में भी। इस चैप्टर की अगर हम बात करें, इस पूरे यूनिट की बात करें, तो इस पूरे यूनिट के अंदर में एक टॉपिक जो है जो है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भारत छोड़ो आंदोलन वाला जो चैप्टर है ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बाकी जो है नॉर्मली टिप्पणी बेसिक क्वेश्चन रहते हैं, कुछ खास है नहीं, शिमला समझौता हो चाहे कुछ और हो, तो आप वो नॉर्मली पढ़ सकते हो, ईजी रहने वाला है, कोई खास नहीं है।
यहाँ पे आप सबसे एक स्टूडेंट से, सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस डली हुई हैं, वहाँ पे देखें, ठीक है। इसमें स्पेशली आप लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है। ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट आपका सिलेबस कवर हो जाएगा, ठीक है। उसके साथ साथ में कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो है, उनको देखें, जिससे आपको बहुत अच्छे नंबर लाने में हेल्प होने वाली है। And friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.